जिनको भी लौकी पसंद नहीं है, उनको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करवाइए, उसके बाद वो हमेशा लौकी की ही डिमांड करेंगे। एक बार मेरे कहने पे इस तरीके से lauki ki sabji बनाकर देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। अगर ये खा लिया ना तो पनीर भूल जाओगे। Welcome to my youtube channel cooking with simmo. तो पहले मैंने एक लौकी लिया है जिसे अच्छे से हम पील आउट कर लेंगे। अच्छा एक और बात, क्या आप जानते हो कि इसके छिलके से भी हम रेसिपी बना सकते हैं? इसके छिलके से आप चटनी या फिर भुजिया बना सकते हो। अगर आप लोग को इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट करके बताना, मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो मैंने ना लौकी को अच्छे से छील लिया था, उसके बाद कट करके अब हम ग्राइंडर जार में डालेंगे। इसके साथ में ही डाल देंगे एक दो हरी मिर्च और आधा इंच का अदरक का टुकड़ा और फिर इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। एकदम इसे फाइन ग्राइंड करना। फिर इसे एक बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच के करीबन हम चावल का आटा और आधा चम्मच डालेंगे नमक। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पे मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हो। चावल का आटा या फिर मैदा हम लोग इसलिए यूज़ करते हैं ताकि इसका एक परफेक्ट बाइंडिंग बन सके। लास्ट में मैं ऐड की हूँ बेकिंग सोडा, जिसे मीठा सोडा या फिर खाने वाला सोडा कहते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद एक प्लेट लेंगे जिसे हम ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिए हैं। अब हम बैटर को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और टैप टैप कर लेंगे ताकि एयर बबल्स ना रहे। अब हम इसे स्टीम करेंगे, जिसके लिए मैं कढ़ाई में एक नीचे प्लेट रख दिए हैं ताकि उसके ऊपर से हम अपना बैटर वाला प्लेट रख सकें। और इसे कवर करके 8 से 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। 8 से 10 मिनट बाद ये कुक हो गया था और मैंने इसे ठंडा कर लिया। अगर आप इसे गर्म गर्म में कट करोगे तो ये गर्म गर्म में कटेगा ही नहीं, वो लिक्विड ही रह जाता है, तो इसे ठंडा होने का इंतज़ार करना पड़ेगा। जब ये ठंडा हो जाए तो ये जमना शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से अब हम बर्फ़ी के शेप में, पनीर के शेप में कट कर लेंगे। आपके ऊपर आप जिस तरीके से शेप में कट करना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं है, कट हो जाएगा। और ये देखो कितने आराम से हमारा ये पनीर का क्यूब्स बनकर तैयार हो गया है। क्या ये कोई कह सकता है कि ये मैं लौकी से पनीर बनाई हूँ? तो है ना ये अमेजिंग। अब लेंगे एक कढ़ाई जिसमें हम डालेंगे ऑयल, फिर हम उसके बाद डालेंगे जीरा, और जीरा जब चटक जाए तो अब हम इसमें डालेंगे चॉप्ड किया हुआ अनियन, और फिर इसे हम अच्छे से गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। जब प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो तो उसमें नमक ऐड कर देना। फिर नमक ऐड करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए और भूनेंगे। प्याज जब अच्छे से भुना जाए तो अब हम इसमें कुछ बेसिक मसाला ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर। मसाले को अब हम अच्छे से भून लेंगे। जब मसाला भुना जाए तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर।
और टमाटर को भी मसाला के साथ अच्छे से कुक करना है। जब तक कुक करना है तब तक हमारा जो टमाटर है सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए हमारा ग्रेवी में जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया और साइड साइड से ना ऑयल रिलीज होना शुरू हो गया है। तो मैं यहाँ पे एक सीक्रेट चीज़ यूज़ की हूँ, काजू का पेस्ट। आपकी सब्जी में चार चांद लगा देता है ये काजू का पेस्ट। तो मैंने काजू के पेस्ट को डालने के बाद एक से दो मिनट के लिए भूना है। फिर उसके बाद अब हम यहाँ पे ऐड किए हैं एक चम्मच बेसन, ताकि हमारा ग्रेवी में थिकनेस बना रहे। अगर आप बेसन नहीं ऐड करना चाहते हो तो मत करना, क्योंकि हमारा बेसन इसलिए यूज़ किया गया है ताकि हमारा ग्रेवी जो है हल्का थिक बन सके। अब इसमें पानी डालकर फिर हम डालेंगे यहाँ पे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी सब्जी में तो चार चांद ही लगा देता है। अब कसूरी मेथी भी डला गया तो अब इसमें डाल देंगे पनीर के क्यूब्स जो हमने लौकी से बनाया है। और उसके बाद हम तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। और ये लीजिए, तीन से चार मिनट बाद हमारा ये सब्जी बनकर तैयार है। अब आप इसे नान, पराठा या फिर रोटी के साथ सर्व कीजिए। ये सबके साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और किसी को यकीन भी नहीं होगा कि ये आप लौकी से बनाए हो। तो मेरे कहने पे एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखना, ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel. Thank you.